आज की यह वीडियो ba 3rd semester के छात्रों के लिए महासंग्राम होने वाली है, जिनका सब्जेक्ट sociology यानी कि समाजशास्त्र है, क्योंकि आज की इस वीडियो में वो सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड है जो पिछले कई सालों में कई बार रिपीटेड है। और इस बार आपकी जो परीक्षा होने वाली है कल परसों या फिर आने वाले दिनों में, उसमें ये क्वेश्चन आने की पूरी संभवता है। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहिएगा, क्योंकि इस वीडियो में मैंने ba 3rd semester के sociology के most important question and answer भी शामिल किया है और कौन-कौन से प्रश्न महत्वपूर्ण है वो भी हम आपको बताएंगे। अगर उनको तैयार करके जाते हैं तो मुझे भरोसा है और आप लोगों को भी भरोसा दिला रहे हैं कि आप सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो पे, ठीक है, अच्छे खासे नंबर ला सकते हैं। यदि मान लीजिए आपका जो पेपर होगा 75 नंबर का होगा, 75 नंबर का पूर्णांक होगा, ठीक है, तो उसमें आप लोग कम से कम, ठीक है, 30 से 40 नंबर सिर्फ और सिर्फ इस वीडियो पे ला पाएंगे, कम से कम। बाकी ज़्यादा भी ला सकते हैं, लेकिन कम से कम की बात कर रहे हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर देख लीजिए भैया, बीए द्वितीय वर्ष में तृतीय सेमेस्टर होता है, यानी कि 3rd semester होता है, और सब्जेक्ट समाजशास्त्र है। और प्रश्न पत्र का नाम जरूर मैच कर लीजिएगा, भारत में सामाजिक परिवर्तन तथा सामाजिक आंदोलन, इसी से जुड़े क्वेश्चन आएंगे क्योंकि यही है प्रश्न पत्र का नाम। तो चलिए क्वेश्चन की ओर और उत्तर की ओर बढ़ते हैं। पहला प्रश्न है कि बहुत ही हाई लेवल का है, ठीक है, तलाक यानी कि विवाह विच्छेद क्या होता है। तलाक ने आपने नाम तो सुना ही होगा, ठीक है, डिवोर्स, ठीक है। तो होता क्या है कि जब मान लीजिए किसी लड़की लड़का की शादी हो जाती है, ठीक है, शादी होने के बाद, ठीक है, किसी कारणावश, ठीक है, वो कोई पर्सनल रीजन हो, कोई सामाजिक रीजन हो, कोई भी रीजन हो, उस वजह पे जब लड़की लड़का अलग हो जाते हैं, ठीक है, यानी कि कोई भी रिश्ता उनके बीच नहीं रह जाता शादी के बाद में, मान लीजिए कोई भी किसी भी समस्या की वजह पे उनमें नहीं पट, मतलब पट रहा है, मतलब कि वो उनकी जो सोच है वो मेल नहीं खा रहे, तो दोनों अलग रहना चाह रहे हैं, तो उसी को आप लोग जानते हैं किस नाम पे जानते हैं, तलाक यानी कि विवाह विच्छेद के बारे में, ठीक है, वही होता है विवाह विच्छेद, ठीक है। तो इसके बारे में जानते हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है एग्जाम के लिए, कई बार रिपीटेड है तो ध्यान से सुनेंगे। विवाह विच्छेद से मतलब है कि पति पत्नी की वैवाहिक संबंधों का सामाजिक और कानूनी रूप में समापन हो जाना। मतलब कि विवाह विच्छेद का मतलब यही होता है जब भाई पति पत्नी का जो संबंध होता है वो सामाजिक रूप से, यानी कि जिस भी समाज में, एरिया में, मोहल्ले में आप रह रहे हैं, और साथ साथ में कानूनी रूप से, ठीक है, उसका समापन हो जाता है, ठीक है। जब भाई तलाक लेंगे तो एक कानूनी कार्यवाही भी होती है, जो कि दोनों पक्ष से पूछा जाता है कि आप एग्री हैं, तब वो बोलते हैं हाँ, तब वो दोनों रूप से समाप्त हो जाता है, समाज से भी और कानून से भी, ठीक है। हिंदू समाज में पति पत्नी की वैवाहिक संबंधों का विच्छेद अधार्मिक माना जाता, मतलब ये धार्मिक रूप से नहीं माना जाता, ये अधार्मिक है, अधर्म मतलब धर्म के खिलाफ है, ठीक है। और विवाह विच्छेद के आवश्यक निम्न कारणों से होती है। कुछ कारण हैं विवाह विच्छेद के यानी कि तलाक के, जो कि मैं आपको बताना चाहूँगा यहाँ पर। पहला है स्त्रियों की स्थिति सुधारने के लिए, ठीक है। तो ये हैं विवाह विच्छेद और तलाक के आवश्यकता के निम्न कारण, ठीक है, ध्यान देंगे, आवश्यकता के निम्न कारण है, ठीक है, क्यों आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, उनके कारण है स्त्रियों की स्थिति सुधारने के लिए। दूसरा, सुखी ठीक है, दाम्पत्य जीवन के लिए, और तीसरा सामाजिक गतिशीलता बनाए रखने के लिए, ठीक है। ये हैं विवाह यानी तलाक विच्छेद की आवश्यकता के कारण। इस बात को ध्यान रखेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न एग्जाम में आने की पूरी उम्मीद है, ध्यान से इसको तैयार कर लीजिएगा। अगला प्रश्न है कि सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक का उल्लेख कीजिए, यानी कि जो आपका समाज है, ठीक है, सामाजिक मतलब जो समाज है उसमें जो परिवर्तन है, सामाजिक परिवर्तन जो होता रहता है, ठीक है, समय समय के अनुसार, उसमें जो आर्थिक यानी कि फाइनेंशियली जो यानी कि पैसे रुपये वाली बात हो रही है, ठीक है, आर्थिक मतलब कि फाइनेंशियली कारक कौन कौन से हैं उनके बारे में लिखेंगे, ठीक है, कारक का उल्लेख कीजिए। तो सामाजिक परिवर्तन का मुख्य कारण जो है, सामाजिक परिवर्तन जो होता है, समाज में परिवर्तन, उसका जो एक मुख्य कारण है वो आर्थिक कारक है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। जब उत्पादन कार्य हाथ से किया जाता है, जब कोई भी काम या फिर कोई उत्पादन का कार्य हाथ से किया जाता है, तब सामाजिक संबंधों का स्वरूप जो होता है वो सरल और परंपरावादी था, ठीक है। इसके बाद जब उत्पादन कार्य मशीनों द्वारा होने लगा, तब एक नए श्रमिक वर्ग का उदय हुआ जो अपने शोषण के कारण पूंजीपतियों से संघर्ष करने लगा। इससे सामाजिक ढांचे और सामाजिक संबंधों में व्यापक परिवर्तन उत्पन्न हुए। अतः आज किसी भी दूसरे कारक की अपेक्षा आर्थिक कारक को सामाजिक परिवर्तन का अत्यधिक महत्वपूर्ण कारण माना जाता है। तो कहने का मतलब ये है कि पहले क्या होता था, पहले बहुत सारी चीज़ें जो होती थी, ठीक है, क्या किससे बनाई जाती थी, हाथ द्वारा बनाई जाती थी। लेकिन आप सभी को मालूम है जैसे कि धान की कटाई हो गई, धान की बुआई हो गई या फिर लगाई हो गई, गेहूं की कटाई हो गई, गेहूं की बुआई हो गई, या फिर कोई भी कार्य ले लीजिए, ठीक है, पहले क्या था, मैनुअली लोगों के द्वारा किए जाते थे। लेकिन अब हर चीज़ की क्या आ गई है, यंत्र आ गए हैं, हर चीज़ की मशीन आ गई, तो वो चीज़ें मशीनों के द्वारा किए जाते हैं। तो जो मशीनों के द्वारा किए जाते हैं तो वहाँ पर मजदूरों जो लोग होते हैं उनका काम धीरे धीरे ख़त्म होने लगा, ठीक है, ओके। तब एक नए श्रमिक वर्ग का उदय हुआ जो अपने शोषण के कारण पूंजीपतियों से संघर्ष करने लगा। मतलब कि वो पूंजीपति यानी कि जो करोड़पति यानी कि बड़े बड़े लोग हैं उनसे वो श्रमिक ना शोषण के जो भाई जब वो रोजगार मान लीजिए कोई कंपनी है उसमें मैनुअली काम हो रहा है, ठीक है, ठीक है, मैनुअली काम हो रहा तो भाई वो इंसान जाता है और काम करता है, उसके बाद उसको पैसे मिलते हैं। लेकिन उसकी जगह मशीन आ गई है, तो मशीन आने के बाद भाई उस इंसान का काम ख़त्म हो गया, वो मशीन करने लगी, तो भैया जिसकी रोजी रोटी चलती थी वो भी ख़त्म हो गई, ठीक है। तो वही यहाँ पर बताया जा रहा है कि वो संघर्ष करने लगा और इससे सामाजिक जो ढांचा है और सामाजिक जो संबंध है इसमें बहुत ज़्यादा परिवर्तन आया, ठीक है। ये परिवर्तन सिर्फ और सिर्फ परिवर्तन तक सीमित नहीं रहा, बल्कि आर्थिक परिवर्तन में भी आ गया, यानी कि आर्थिक समस्या भी होने लगी, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे सामाजिक परिवर्तन में आर्थिक कारक के बारे में।
अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है भैया कि जनसंख्या तथा क्रांति से आप क्या समझते हैं। वीडियो को अंत तक देखते रहिएगा। वाकई में अगर आप जानना चाह रहे हैं कि कौन-कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न हैं आपके एग्जाम में आने के, तो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, जनसंख्या तथा क्रांति से आप क्या समझते हैं। तो जनसंख्या तथा क्रांति परिवर्तन एक दूसरे के पूरक है। जो जनसंख्या है और क्रांति परिवर्तन ये एक दूसरे से क्या है, पूरक है, मतलब कि एक तरीके से कह सकते हैं सिमिलर है, ठीक है। काली के मतानुसार, ठीक है, कार्ली, कार्ली के मतानुसार, कार्ली कौन है, कार्ली एक प्रमुख समाजशास्त्री और विद्वान है। ये कहते हैं कि जिस समय जनसंख्या में अधिक परिवर्तन होते हैं उसी समय व्यक्तियों में मानसिक स्थिर, ठीक है, अस्थिरता भी सबसे अधिक होती है। यही अस्थिरता क्रांति तथा आर्थिक संकटों का कारण है, ठीक है। जनसंख्या में वृद्धि तथा ह्रास से समाज के विभिन्न समूहों की सामाजिक और आर्थिक वृद्धि ह्रास होता है। इस प्रक्रिया में निम्न वर्ग के जो लोग हैं, यानी कि मीडियम वाले, यानी कि निम्न मतलब कि मीडियम वाले और उससे कम वाले, ठीक है, वो लोग और उच्च वर्ग में जाने रोकने, ठीक है, रोकने के जितने अधिक उपाय किए जाते हैं उतनी ही क्रांति की संभावना बढ़ जाती है। कहने का मतलब इस प्रक्रिया में जो पूरी की पूरी प्रक्रिया है, ठीक है, इसमें निम्न वर्ग के जो लोग हैं वो क्या करते हैं, मान लीजिए कि कोई, मान लीजिए यादव जाति का है, वो मान लीजिए कि ब्राह्मण हो में जाना जा, जा मतलब कि जाना चाह रहा है, तो वही बात हो रही है, निम्न वर्ग से निम्न वर्ग के लोगों को उच्च वर्ग में जाने से रोकने के जितने अधिक उपाय किए जाते हैं उतनी ही क्रांति की संभावना अधिक बढ़ जाती है। भाई रोकेंगे लोग और उतनी ही क्रांति की संभावना वो बढ़ेगी जरूर, ठीक है। तो इस सिद्धांत का निष्कर्ष यह है कि जनसंख्या में अधिक वृद्धि होने पर सभी व्यक्ति आवश्यक सुविधाएँ प्राप्त नहीं कर पाते हैं। मतलब कि भाई जनसंख्या बढ़ेगी तो हर चीज़ में समस्या आएगी, आप सभी को मालूम है। वो मान लीजिए कि आपके पास एक घर था, ठीक है, उसमें मान लीजिए दो कमरे थे, एक किचन और एक बारंदा मान लीजिए, ठीक है, आगे का जो डाइनिंग हॉल होता है। और जब आपके दो चार बच्चे हो गए तो चार बच्चे हो गए वो अलग हो गए, तो उनको क्या क्या आएगा भाई, एक एक भी कमरा तो नहीं आएगा, ठीक है, उसमें छोटे छोटे एक एक मतलब कि दोबारा उसको तोड़ के छोटे छोटे कमरे बनाए जाएँगे, तो क्या हो गई, सुविधाएँ जो हैं वो कमी तो पड़ रही हैं, ठीक है, और लोग बढ़ रहे हैं, जनसंख्या बढ़ रही है। तो एक छोटा सा बेसिक एग्जाम्पल है, बाकी बहुत सारे एग्जाम्पल हैं, आप सभी को मालूम है कि बहुत सारे एग्जाम्पल हैं। आपके खेत है या फिर आपकी प्रॉपर्टी, आपके ज़्यादा बच्चे हो जाएँगे या फिर ज़्यादा आपका परिवार लंबा हो जाएगा तो उसमें समस्याएँ आएँगी, बहुत सारी आएँगी, ठीक है। गरीब घर में तो यहाँ तक कि बच्चे ज़्यादा हो जाते हैं तो किसी को जहाँ पर दो रोटी मिलनी चाहिए उनको पेट भर के खाना भी नहीं मिल पाता है। किस वजह से? जनसंख्या अधिक होने के कारण। तो ये पूरा का पूरा जो महत्वपूर्ण प्रश्न है, बहुत ही महत्वपूर्ण है आप सभी के एग्जाम के लिए, तैयार कर लीजिएगा, आने की पूरी उम्मीद है, ठीक है।
क्वेश्चन के उत्तर में थोड़ा टाइम तो लग जाता है, लेकिन फिर भी हम आपको अपनी और आप जिस भाषा से में समझ सके उस भाषा में हम आपको समझाने का प्रयास करते हैं। लेकिन थोड़ा भाई टाइम तो लग ही जाएगा भाई एक्सप्लेन करने में, तो आप लोग वीडियो को देखते रहिएगा, ठीक है। भैया नेक्स्ट प्रश्न कह रहा है कि सामाजिक आंदोलन के प्रकार बताइए। अब सामाजिक आंदोलन, सामाजिक आंदोलन का मतलब यह हो गया जिस भी आप समाज में जिस भी क्षेत्र में रहते हैं, ठीक है, वहाँ पर किसी भी चीज़ की पूर्ति नहीं हो पा रही, या फिर किसी इंसान पे या फिर समाज के लोगों पर शोषण किया जाता है, या फिर जो श्रमिक हैं, किसान, मजदूर कोई भी है, उन पे जब शोषण किया जाता है तब वहाँ पर आंदोलन होता है, ठीक है। आंदोलन का मतलब ये हुआ कि भैया हम इसी ए, हट पे बैठे हैं कि जब तक हमारी जो मांगे हैं पूरी नहीं की जाएंगी तब तक हम नहीं हटेंगे। तो वही कहा जा रहा है कि सामाजिक आंदोलन के प्रकार बताइए, किन किन प्रकारों से सामाजिक आंदोलन किए गए हैं और किए जा सकते हैं, प्रकार बताइए। तो उत्तर लिखेंगे सामाजिक आंदोलन जो शोषण तथा अन्याय के विरुद्ध अथवा किसी नई सामाजिक व्यवस्था के निर्माण के लिए होता है, ठीक है। सामाजिक आंदोलन मैंने आपको बता दिया, कोई इंसान के ऊपर शोषण या कोई समाज के ऊपर शोषण हो रहा है या फिर किसी के साथ गलत हो रहा है या फिर कोई आपके समाज में सुविधा नहीं है, ठीक है, या फिर आपको चाहिए कि भाई आपके समाज में ये सुविधा होनी चाहिए, वो नहीं है, तो इन सब चीज़ों के लिए ये आंदोलन किया जाता है। और ये दो भाटों में, दो भागों में डिवाइड किया जा सकता है या फिर बांटा जा सकता है। प्रथम सामान्य सामाजिक आंदोलन और द्वितीय है विशिष्ट सामाजिक आंदोलन। पहला है प्रथम सामान्य सामाजिक आंदोलन, दूसरा है विशिष्ट सामाजिक आंदोलन। विशिष्ट सामाजिक आंदोलन को पुनः दो भागों में विभक्त किया जाता है या फिर किया जा सकता है। प्रथम क्रांत, ठीक है, क्रांतिकारी सामाजिक आंदोलन और दूसरा सुधार आंदोलन। इसके अतिरिक्त एक अन्य प्रकार, इसके अतिरिक्त एक अन्य प्रकार और भी होता है इसका, ठीक है, जिसमें धार्मिक आंदोलन तथा शोभन, ठीक है, शोभनाचार आंदोलन को रखते हैं। तो ये हैं सामाजिक आंदोलन के दो प्रमुख प्रकार और उसके अंतर्गत उसके सब प्रकार, ठीक है, और जितने भी सब प्रकार हैं वो बहुत ही महत्वपूर्ण है, जैसे कि भाई ए, क्रांतिकारी सामाजिक आंदोलन हो गया, सुधार आंदोलन हो गया, धार्मिक आंदोलन हो गया, ये सब बहुत ही पॉपुलर हुए हैं, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसको तैयार जरूर करके जाएंगे। तो हमने जाना प्रकार के बारे में, अब जानेंगे हम सामाजिक सुधार आंदोलन के बारे में, ठीक है। सम-, देखिए ये सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं, जितने भी आंदोलन से जुड़े हैं सारे के सारे महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो सामाजिक सुधार आंदोलन, इसका उत्तर लिखेंगे सामाजिक सुधार आंदोलन सामाजिक आंदोलन का वह प्रकार है जो सामाजिक व्यवस्था को स्वीकार करते हुए उसके दोषी या फिर दोषों के निराकरण का प्रयास करता है, यानी कि जो दोष होते हैं उसको सॉल्व करने का प्रयास करता है। सामाजिक सुधार आंदोलन वह सामाजिक प्रक्रिया है जिसके कारण एक नए सामाजिक संगठन का निर्माण होता है या नया संगठन बनता है। नए मूल्यों के प्रति झुकाव तथा उचित व्यक्तित्व का विकास संभव हो पाता है।
सुधार आंदोलन को लोग आदर के साथ इसलिए देखते हैं क्योंकि वह वर्तमान सामाजिक व्यवस्था को स्वीकार करते हुए उसे आदर्श प्रारूप देने का प्रयत्न करती है। मतलब एक तरीके से इस प्रकार का वो समाज सुधार मतलब समाज एक सुधार आंदोलन बनाना चाह रहे हैं, फिर इस प्रकार की सामाजिक संस्थाएँ व्यवस्था बनाना चाह रहे हैं जिससे आने वाली जो पीढ़ी हो वो उनसे देश के इंस्पिरेशन ले सके, उनको देखकर वो अपना आदर्श उनको बना सके कि हाँ भैया पूर्वज जो थे या फिर हमारे जो पीढ़ी वाले लोग थे वो इतने अच्छे से सामाजिक व्यवस्था बनाए रखे हैं, इसको हम भी इसी तरह बनाए रखेंगे। ठीक है, तो वही बताया जा रहा है उसको आदर्श और उसको एक्सपेंस, ठीक है, एक तरीके से बोल सकते हैं इंस्पिरेशन, ठीक है, ठीक है, तो इस प्रकार से ले सकते हैं, उसका प्रयत्न करता है। वर्तमान सामाजिक संस्थाएँ, ठीक है, वर्तमान सामाजिक संस्थाएँ भी इस कार्य में सहायक सिद्ध हुई, यानी जो इस समय की बहुत सारी सामाजिक संस्थाएँ हैं, मतलब कि कुछ ग्रुप को, कुछ जो हमारे मतलब ग्रुप होते हैं, ग्रुप को मिलाकर, समितियों को मिलाकर संस्था बनाई जाती है, मतलब कि कई सारे उसमें अलग-अलग ग्रुप ठीक है, समितियाँ होती हैं, उनको एक पूरा मिला के, ठीक है, एक तरीके से कह सकते हैं कि जैसे कि काफ़ी सारे 10-15 गांव मिलाकर एक ब्लॉक बनाया जाता है, ठीक, और कई सारे ब्लॉक को मिलाकर एक डिस्ट्रिक्ट यानी कि ज़िला बनाया जाता है। उसी तरह समाज में बहुत सारे जो ग्रुप ग्रुप होते हैं, समूह होते हैं और बहुत सारे जो समितियाँ होती हैं उनको मिलाकर एक संस्था बनाई जाती है। और उसमें ये जो संस्थाएँ हैं ना, ये भी बहुत अच्छे से अपना सहायक मतलब कि अपना जो मदद है और काफ़ी जो अपना वर्क है वो काफ़ी तरह से कर रहे हैं ताकि सामाजिक जो व्यवस्था है वो अच्छे से मेंटेन रहे और अच्छे से अच्छी होती जाए। वही कहा जा रहा है कि वर्तमान सामाजिक संस्थाएं भी इस कार्य में सहायक सिद्ध हुई, इनका भी काफ़ी मदद रहा है। जैसे विद्यालय, मंदिर, प्रेस क्लब तथा सरकार आदि के माध्यम से सुधार आंदोलन को बल मिलता है। सुधार आंदोलन की यह विशेषता है कि वह जन्म सॉरी जनमत को अपनी ओर आकर्षित करे। जनमत मतलब कि जितने भी लोग हैं उनके जो मत हैं उनको सभी को आकर्षित करे और इनका बहुत ही अच्छा माध्यम है विद्यालय के माध्यम से, मंदिर के माध्यम से, प्रेस के माध्यम से, यानी कि न्यूज़ चैनल के माध्यम से, क्लब के माध्यम से, सरकार के माध्यम से सुधार आंदोलन को बल मिलता है। तो इस प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर। अगला है सुधार आंदोलन का भैया उद्देश्य क्या है, ठीक है, तो सुधार जो आंदोलन है ये सामाजिक समस्याओं के समाधान के लिए प्रारंभ किए जाते हैं। किस चीज़ के लिए? समाज में जो समस्याएं होती हैं उनको समाधान करने के लिए शुरू किए जाते हैं। प्रमुख सामाजिक समस्याएं उनको जिनको केंद्र मानकर सुधार आंदोलन प्रारंभ हुए हैं वे हैं बाल विवाह, विधवा विवाह, दहेज, बहुपत्नी विवाह, बहा ठीक है, विवाह विच्छेद मतलब तलाक, ठीक है, अंतर्जातीय विवाह, नारी शिक्षा की कमी, नारी की परिस्थिति, ठीक है, अस्पृश्यता, वैश्यावृत्ति, नशाखोरी, क्षेत्रवाद, जातिवाद आदि सभी को, ठीक है, इनको ध्यान में रखते हुए ये सुधार आंदोलन प्रारंभ किया गया है, ताकि इन सभी जो ये बाल विवाह यानी कि बच्चों का जब विवाह कर देते हैं, ठीक है, इसकी जो समस्या दूर, दहेज वाला जो सिस्टम है, ठीक है, जो तलाक होता है, इन सभी में सुधार आ सके, ये जो लोग करते हैं ये इसमें सुधार आ सके, इसलिए सुधार आंदोलन प्रारंभ किए गए हैं। बहुत सारे इनकी वजहें हैं जिसकी वजह से प्रारंभ किया गया है। अगला प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण है, सामाजिक क्रांति से जुड़ा है। ये भी प्रश्न आप सभी के एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है, तो तैयार कर सकते हैं इसको भी, ठीक है। उत्तर आपके समस्त है, ज़्यादा टाइम नहीं है क्योंकि आप सभी की परीक्षा लगी, इसलिए हम आपका टाइम भी वेस्ट नहीं करेंगे ज़्यादा। अगला बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न, मैंने जब जब देखा है प्रश्न पिछले साल भी 2022 और 23 के सेशन में भी पूछा गया था और उससे पहले जो है ना 21 और 22 वाले सेशन में भी आया था। कौन सा क्वेश्चन? सामाजिक परिवर्तन किसे कहते हैं और सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय और रेखीय सिद्धांत में अंतर, या फिर चक्रीय सिद्धांत किसे कहते हैं, फिर रेखीय सिद्धांत किसे कहते हैं। ऐसा प्रश्न आपको जरूर देखने को मिलेगा, श्योर है, चाहे अति में आए, चाहे लघु में आए, चाहे दीर्घ में आए। यानी कि आज की इस वीडियो में जो जो हम आपको प्रश्न बता रहे हैं उसका उत्तर बता रहे हैं, ये प्रश्न आपके अति लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, लघु उत्तर में भी आ सकते हैं, दीर्घ उत्तर में भी आ सकते हैं, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। तो इसका उत्तर लिखेंगे, सामाजिक परिवर्तन के चक्रीय सिद्धांत के अनुसार सामाजिक परिवर्तन कभी भी एक विशेष दिशा की ओर नहीं होता है। जो इसका चक्रीय सिद्धांत है इसके अनुसार जो सामाजिक परिवर्तन है कभी एक विशेष दिशा में नहीं होता। जीवन चक्र के समान इन परिवर्तनों में भी एक चक्रीय प्रवृत्ति देखने को मिलती है, जिसके समर्थक बहुत ही प्रमुख विद्वान समाजशास्त्र है जिनका नाम है इस, ठीक है, स्पेंगलर, और दूसरे हैं सारोकिन, और तीसरे हैं टाइनवी, और अगले हैं पेरेटो आदि प्रमुख विद्वान हैं जो कि इसमें सपोर्ट करते हैं, ठीक है। चक्रीय प्रवृत्ति देखने को मिलती है, इसके जो समर्थक हैं वो ये लोग भी हैं जो प्रमुख मैंने विद्वान बताए। तो जो सामाजिक मतलब कि जो चक्रीय सिद्धांत है इसके अनुसार सामाजिक परिवर्तन जो है ना कभी भी एक दिशा की ओर नहीं होता, ये पहले ध्यान रख लीजिए, कभी एक दिशा में नहीं होता है। ये जीवन चक्र के समान इन परिवर्तनों में भी एक चक्रीय मतलब कि सभी और परिवर्तन होगा। मान मान लीजिए कि आप कह रहे हैं कि फिर आप जिस भी जिले में रहते हैं, ठीक है, आप किसी गांव में किसी नगर में रहते हैं, ठीक है, तो ये थोड़ी होगा कि सिर्फ आपके ही गांव में वो सुधार आए, ठीक है, सिर्फ आपके डायरेक्ट आपके गांव में सुधार हो, वो सुधार होगा तो जितने भी जिले के गांव हैं सब में सुधार होगा, यानी कि एक चक्र के रूप में चलेगा तो सभी गांव में भाई सुधार होना चाहिए, ठीक है, सामाजिक परिवर्तन होना चाहिए, वो क्वेश्चन का मतलब है, ठीक है, ये कह रहा है। और रेखीय सिद्धांत इस मान्यता पर आधारित है कि सामाजिक परिवर्तन की प्रवृत्ति एक ही दिशा में आगे की ओर बढ़ने की होती है। रेखीय सिद्धांत के प्रतिपादन में काम्ट प्रमुख समाजशास्त्री हैं और अगले मार्क्स भी हैं, वेबलिन भी हैं, स्पेंसर भी हैं तथा हाबहॉफ का योगदान महत्वपूर्ण है, ठीक है, रेखीय सिद्धांत में। तो इस प्रकार लिखेंगे चक्रीय और रेखीय सिद्धांत में अंतर, बाकी आप अपने अनुसार भी तैयार कर लीजिए, कुल मिला के महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है।
अगर जिन भी प्रश्न का उत्तर समझ में ना आए तो बेशक आप उस क्वेश्चन को मैं बता दूंगा। ये प्रश्न बल्कि मैं जो बताऊंगा प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होंगे। भले ही आपको उत्तर तुरंत ना समझ में आए, लेकिन थोड़ा टाइम लगेगा। अगर ना समझ में आए तो वो प्रश्न नोट कर लीजिएगा, बाद में आप अपने इंटरनेट पे या फिर अपने फ्रीज क्वेश्चन बैंक में ढूंढ के पढ़ लेंगे, ठीक है। और अगला प्रश्न है सामाजिक परिवर्तन के कारक, कभी कदार आता हमेशा नहीं आता, तो आप बेसिक इसको इग्नोर भी कर सकते हैं। ओके, माल्थस का जनसंख्यात्मक सिद्धांत ये भी कभी कदार आने वाला प्रश्न है, लेकिन कभी कभी आता तो आप पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, क्वेश्चन आंसर आपके समस्त उपस्थित भी है, ठीक है। अगला है प्रौद्योगिकी का अर्थ बताइए। ये कभी कभी मतलब कि ये ज़्यादातर मतलब कभी कभी का मतलब ये हुआ कि जैसे कि कभी कभी जैसे पेपर हुआ, जैसे पिछले साल ये क्वेश्चन नहीं आया था, उससे पिछले साल आया था, ठीक है, इस प्रकार का क्वेश्चन है, ठीक है। तो इसका उत्तर जान लेते हैं। प्रौद्योगिकी का अर्थ, प्रौद्योगिकी का आशय उस व्यवस्थित ज्ञान से है जिसके द्वारा विभिन्न यंत्रों तथा उपकरणों का प्रयोग संभव हो पाता है, ठीक है। मतलब बहुत सारे जो यंत्र हैं, उपकरण हैं, ठीक है। यंत्र का मतलब आप लोग समझ रहे हैं, लोहे से बने हुए, एक तरीके से बोल सकते हैं पुर्जा, ठीक है। यंत्र लोहे से, तो यंत्र में बहुत सारे आ जाएंगे, जैसे कि आपका ट्रैक्टर देखा, ट्रैक्टर के साथ टाली आ जाएगी, ठीक है। उसके साथ जो आपका खेत का जुताई करता है रोटावेटर आ जाएगा, ठीक है। और उसके साथ आप लोग देखते होंगे कि ठीक है, क्या देखते होंगे, काटने वाली मशीन आप देखते होंगे, ठीक है। तो ये और उसके साथ साथ जो उपकरण होते हैं, मतलब छोटे छोटे जो पुर्जे होते हैं, ठीक है, उनका प्रयोग संभव हो पाता है, ठीक है। और इस प्रकार यह कह सकते हैं कि उद्देश्य पूर्ति के लिए जिन साधनों का हम प्रयोग करते हैं उनसे संबंधित उपकरण अथवा ज्ञान को प्रौद्योगिकी कहते हैं। सामान्यतः लोग प्रौद्योगिकी का अर्थ उपकरणों अथवा यंत्रों से लगाते हैं, किंतु वास्तविकता यह नहीं है। उपकरण, यंत्र और प्रौद्योगिकी अलग-अलग अवधारणाएं हैं, लेकिन काफ़ी सिमिलर हैं, ठीक है। उपकरण अलग चीज़ है और यंत्र, ठीक, उपकरण, यंत्र तथा प्रौद्योगिकी अलग-अलग अवधारणाएं हैं। भाई प्रौद्योगिकी चीज़ अलग है और उपकरण, ठीक है, यंत्र अलग है, लेकिन ये दोनों काफ़ी सिमिलर खाते हैं, ठीक है। और बेसिक सा उत्तर इसी प्रकार लिख देंगे, कोई ज़्यादा डिटेल में लिखने की आवश्यकता नहीं, क्योंकि ये प्रश्न ज़्यादातर अति लघु उत्तर में आता है, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन के प्रौद्योगिकी कारक या पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं, बाकी आपके ऊपर है, ठीक है। यहाँ पर लिखा है भैया, ध्यान से पढ़ लीजिए, वैज्ञानिक जानकारी का व्यवहारिक क्षेत्र में उपयोग ही प्रौद्योगिकी है। प्रौद्योगिकी की परिभाषा सिंपल सी ये है कि वैज्ञानिक जानकारी का व्यवहारिक क्षेत्र में उपयोग, यानी कि जो वैज्ञानिक है वो जो जानकारी होती है उनकी व्यवहारिक क्षेत्र में उपयोग ही, यानी व्यवहारिक क्षेत्र में जो उपयोग करते हैं उसे प्रौद्योगिकी कहते हैं, ठीक है। सांस्कृतिक परिवर्तन का अर्थ ये भी महत्वपूर्ण है। सांस्कृतिक परिवर्तन का अर्थ समाज की संस्कृति के मूल तत्वों में परिवर्तन, अर्थात रीति रिवाज, जो रीति रिवाज होती है, रहन सहन होता है, खान पीन होता है, ठीक है, विविध संगीत, नृत्य, कला और कौशल, ठीक है, स्किल्स जो होती हैं, ठीक है, नॉलेज होता है, धर्म, दर्शन, आदर्श, विश्वास तथा मूल्यों के विशिष्ट रूप में परिवर्तन, ठीक है, होता है। और डॉसन तथा गेटिस जो कि प्रमुख विद्वान हैं, इन्होंने कहा है कि सांस्कृतिक परिवर्तन सामाजिक परिवर्तन है, ठीक है। और क्योंकि समस्त सांस्कृतिक अपनी उत्पत्ति अर्थ का प्रयोग में सामाजिक है, मतलब कहने का मतलब ये सांस्कृतिक परिवर्तन ये भी मतलब कि कभी कोई गरीब रहता है वो अमीर हो जाता है, ठीक है। ये बात को ध्यान रखना ज़रूर आपको है कि अपने जो रीति रिवाज हैं उनको नहीं बदलना चाहिए। रहने सहने का तरीका, मतलब भाई आप अच्छे हो गए कोई बात नहीं, आप अच्छा खाइए, आप अच्छा रहिए, लेकिन जो अपने कल्चर है उसको मत भूलिए कि आप किस जात के हैं उसको मत भूलिए। आपका जो धर्म है रिस्पेक्ट करने का, ये नहीं कि आप बड़े हो गए तो किसी को भूल गए, या फिर आप छोटे थे तो आप सभी को सबके यहाँ जाते थे, या फिर आप सभी से व्यवहार करते थे, अपने रिलेशन में सबके यहाँ जाते थे, लेकिन आप बड़े हो गए तो आप किसी के यहाँ जाते नहीं, किसी से व्यवहार नहीं करते, किसी की रिस्पेक्ट नहीं करते, अपने माता पिता की नहीं करते। तो ये सब चीज़ें नहीं होनी चाहिए। सांस्कृतिक जो परिवर्तन का अर्थ है कि संस्कृत में परिवर्तन लाइए, ना कि किसी के अपने रिलेशन में या फिर अपने जो कल्चर है उसको भूल कर किसी अन्य कल्चर को अपनाएं, ठीक है। तो इस प्रकार लिखेंगे समाज सांस्कृतिक परिवर्तन के बारे में। सांस्कृतिक जो परिवर्तन है वो रीति रिवाज में भी होता है, रहन सहन में भी होता है, खान पान में भी होता है, इसलिए यहाँ पर एग्जाम्पल आपको कुछ दिए गए हैं, ठीक है। विशेष रूप में परिवर्तन ही सांस्कृतिक परिवर्तन होता है, ठीक है। अगला कि सामाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक कारक आप पढ़ लेंगे, कोई इतना महत्वपूर्ण नहीं है, लेकिन ऊपर वाला महत्वपूर्ण था। सूचना प्रौद्योगिकी, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये भी परीक्षा में कई बार पूछा जा चुका है, तो इसको भी तैयार कर लेंगे, ओके। सांस्कृतिकरण, ये भी आपके अति लघु उत्तरीय में ज़्यादातर आता है, तो इसको भी आपको ध्यान देना है, ठीक है, इसको भी पढ़ लीजिएगा। देखिए टाइम नहीं ज़्यादा है नहीं, इसलिए हम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सेलेक्ट करा दे रहे हैं, बाकी आप तैयार कर लेंगे, ठीक है। आधुनिकीकरण, ये भी अति लघु उत्तरीय वाला प्रश्न है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। विकास, ये भी कभी कदार विकास या फिर विकास के प्रकार, इनमें से एक क्वेश्चन आएगा आपकी परीक्षा में, इस बात को ध्यान रख लीजिए अभी से, ठीक है, तैयार कर लीजिएगा। विकास के कई सारे प्रकार हैं, वो आर्थिक विकास हो सकता है, विकास आर्थिक विकास का मतलब ये हो गया, कल मान लीजिए कि आपके पास सौ रुपये थे और आज आपके पास एक हज़ार हो गए, धीरे धीरे आपकी आर्थिक जो स्थिति है, आप कहीं नौकरी लग गई या फिर आपका कोई बिजनेस चलने लगा, तो आपकी आर्थिक जो विकास है बहुत वो अच्छा हो गया, यानी कि लग्जरी गाड़ी हो गई, करोड़ों के मालिक हो गए। राजनीतिक का विकास का मतलब ये हो, कल आपने बी डी सी ललित प्रधान में प्रधानी पद पे खड़े हुए थे, कल को आप विधायक हो गए, परसों को आप लोग राज्य मंत्री हो गए, परसों को आप मुख्यमंत्री हो गए, ठीक है, और धीरे धीरे प्रधानमंत्री के पद पर चले गए। और सामाजिक विकास का मतलब ये हो गया, समाज में आपका जो नाम चल रहा था वो आपको समाज में कोई आपको जानता ही नहीं था, ठीक है, धीरे धीरे समाज में आपको लोग जानने लगे। और समाज में मान लीजिए कम व्यवस्थाएं थी, ठीक है, वो व्यवस्थाएं अच्छी बढ़ गई, लाइट की फैसिलिटी लाइट की हो गई, नल की फैसिलिटी नल की फैसिलिटी हो गई, ठीक है, फैसिलिटी हो गई, ये तरह बहुत सारी सुविधाएँ हो गई, वो हो गया सामाजिक विकास। तो ये है समाज यानी कि विकास के प्रकार, ठीक है, तो इस प्रकार लिखेंगे। सांस्कृतिक विडम्बना कभी कदार आने वाला प्रश्न हमेशा नहीं आता है, और ये क्वेश्चन भी कभी कदार आने वाला हमेशा नहीं आता, इसको भी इग्नोर कर दीजिएगा। पश्चिमीकरण, ये आपका अति लघुत्तरीय में आएगा। धर्मनिरपेक्षीकरण, ये भी आपके अति लघुत्तरीय में आता है, पिछले साल रिपीटेड है क्वेश्चन। भूमंडलीकरण, ये भी अति लघुत्तरीय में आया था पिछली बार, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे, इसीलिए मैं आपको बता रहा हूँ पिछली साल क्वेश्चन आए थे, ओके। सामाजिक परिवर्तन तो आएगा ही आएगा। सामाजिक परिवर्तन किसे कहते हैं, सामाजिक परिवर्तन की विशेषताएं, ठीक है, सामाजिक परिवर्तन के प्रतिमान, जैसे कि आपको यहाँ पर क्वेश्चन और उसका उत्तर प्रस्तुत है, इस प्रकार के क्वेश्चन जरूर देखने को मिलेंगे। अगला क्वेश्चन है कि सामाजिक परिवर्तन के सिद्धांत, ये भी हाई लेवल का क्वेश्चन है, ये भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। रेखीय परिवर्तन मैंने आपको बता ही दिया, रेखीय और चक्रीय परिवर्तन के बारे में ऊपर। संरचना का अर्थ ये भी, यानी कि स्ट्रक्चर जो होता है उसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। संरचना का अर्थ भी महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको भी तैयार कर लीजिएगा। संरचना में परिवर्तन, इनमें से संरचना में परिवर्तन या फिर संरचना का अर्थ, इनमें से क्वेश्चन आएगा, इस बात की गारंटी है, ठीक है। सामाजिक परिवर्तन की विशेषताएं, ये भी पिछले साल क्वेश्चन रिपीटेड है, ठीक है, इसको भी तैयार कर लीजिएगा, ओके। तो इस प्रकार के कुछ आपकी परीक्षा में प्रश्न दिखने वाले हैं। हम आप लोगों का ज़्यादा टाइम नहीं ले रहे क्योंकि आप सभी की परीक्षाएँ लगी हैं, तो आपका टाइम वेस्ट ना हो। आप अपने अनुसार जो भी, मैंने तो भाई कुछ क्वेश्चन थे, ठीक है, उनका उत्तर मैंने आपको अपनी भाषा में समझा दिया और आप समझ भी गए होंगे। बाकी के जो क्वेश्चन हैं उनको मैंने टिक कर दिया है, उनको आप तैयार कर लीजिएगा, आपको काफ़ी आपके एग्जाम में हेल्प मिल जाएगी। क्वेश्चन और आंसर दोनों हम आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, पीडीएफ सहित आपको WhatsApp Group पे मिल जाएगा, लिंक इसी की वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है, मैसेज कर देंगे तो हम उन्हीं छात्रों को ये पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे। और पिछले साल का एक क्वेश्चन पेपर और मॉडल पेपर भी आपको प्रोवाइड कराएंगे प्रीवियस ईयर का, ताकि आपको उसका फॉर्मेट पता चलेगा कि किस प्रकार के क्वेश्चन आए थे और कौन-कौन से क्वेश्चन जो थे वो ज़्यादा बार रिपीटेड हैं, ठीक है। तो एक और वीडियो में मिलते हैं, जय हिंद।